Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं sugam और मेरे चैनल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है। और कल का वीडियो आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है, thank you. और जिन जिन लोगों ने भी नहीं देखा है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जाके चेकआउट करिएगा। और रेमेडी बहुत ही अच्छी है, I think तभी आप लोग उसको इतना पसंद कर रहे हो। और फिर से अगेन thank you. और सेकंड चीज़, आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने आई हूँ वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, because मेरे जैसे बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जो थायराइड से हैं, पीसीओडी से हैं, शुगर से हैं और भी कई बीमारियों से हैं, उनको प्रॉब्लम हो रही है, उनको ऐसी दिक्कत आ रही है कि इंस्टेंट वेट गेन हो रहा है। मेरे साथ भी थी लेकिन अब नहीं है। आ, क्या होता है, हम थायराइड पेशेंट वालों को, हम पीसीओडी पेशेंट वालों को, या फिर नॉर्मल भी जिनको भी वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम हो जाती है, उनका वेट इंस्टेंट बढ़ता है। I think इस लॉकडाउन में आपने भी इंस्टेंट अपना वेट बढ़ते हुए देखा होगा, तीन से चार किलो, छः से सात किलो, दो से तीन किलो। लेकिन इस रेमेडी को फॉलो करके मैं गारंटी देती हूँ कि उसका असर आपको दस मिनट में ही दिखेगा अगर आप इस रेमेडी को फॉलो करेंगे। और उसका एक्चुअल वो वर्क कैसे करता है वो मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगी कि वो दस मिनट में आपको इंस्टेंट दुबला कैसे दिखाएगा। और अगर इस चीज़ को आप लोगे तो कोरोना से भी आप बहुत ज़्यादा दूर रहोगे। ये कोरोना का कोई इलाज नहीं है, मैं फिर से ये बात मेंशन कर रही हूँ, आप कोरोना से दूर रहोगे। और जिनको भी वो रेमेडी चाहिए जो नरेंद्र मोदी जी ने, हमारे प्रधानमंत्री जी ने आयुष मंत्रालय की एक रेमेडी शेयर की थी, तो उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूँगी कि किस तरह से उस रेमेडी को खाकर आप कोरोना से दूर रह सकते हैं, अपनी फैमिली को दूर रख सकते हैं, उसका भी लिंक मैं नीचे दे दूंगी। लेकिन इस रेमेडी को फॉलो करके फ्रेंड्स यकीन मानिए दस मिनट में आप इंस्टेंट वेट लूज़ करोगे और कपड़ों पे तुरंत इफेक्ट देखोगे कि किस तरह से जो कुर्ता भी आप पहन नहीं पा रहे थे और दस देना है। तो टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं और वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। और इस लॉकडाउन में मैं अपनी स्किन की भी काफ़ी रूटीन फॉलो कर रही हूँ और बहुत सारी चीज़ें फॉलो कर रही हूँ, because ऐसा टाइम हम सबको नहीं मिलता है, इतना फ्री का टाइम, आपके पास कोई टाइम का बाउंडेशन नहीं है कि इस टाइम पे ये काम करके देना है, तो आप अपने लिए भी बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने एक न्यू चैनल भी बनाया है sugam ब्यूटी जोन करके, तो उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूंगी, आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा कि किस तरह से स्किन बहुत अच्छे से शाइन आप कर सकते हो। और बहुत सारी रेमेडी भी मैंने उसमें दी हुई है, फेशियल दिया हुआ है, दिया हुआ है, घर पे ब्लीच दी हुई है, लॉकडाउन में आप किस तरह से फेस के बालों को रिमूव कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें उसमें मैंने दी हुई हैं। तो लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं और चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ।
इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको अदरक चाहिए, लगभग एक से डेढ़ इंच चाहिए, और उसे बहुत अच्छे से क्लीन कर ली कर लीजिएगा। आपको उसका जो छिलका है वो नहीं उतारना है, आपको ऐसे ही इसे घिस लेना है।
और फ्रेंड्स अदरक में बिल्कुल भी कैलोरी नहीं होती है और ये आपके मेटाबॉलिक रेट पर सीधा असर डालनी है। अगर मेटाबॉलिक क्या होता है उसका वीडियो आपको चाहिए तो उसका लिंक ऊपर अभी आपको शो हो जाएगा या मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो ये आपके मेटाबॉलिक रेट पर सीधा असर डालता है, जिसकी वजह से आपका जो वेट है घटता है, आपकी कैलोरीज जो बर्न होती हैं और आपका वेट इसीलिए घटता है। और तो ये यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से घिस लिया है और अब आपको चाहिए लगभग हाफ़ कप वाटर चाहिए, क्योंकि इतना ही आप पी सकते हैं। ये थोड़ा सा पीने में प्रॉब्लम होगी, लेकिन अगर आपने कुछ ऐसा खाया है तो आपको पीना पड़ेगा। तो इन सारी चीज़ों को इसमें डाल के आपको लगभग इसे दो से तीन मिनट यानी कि एक बॉयल आने तक गर्म करना है इसे। तो मैंने आपको बताया कि इसमें बिल्कुल भी कैलोरीज नहीं होती हैं, ये आपके मेटाबॉलिक रेट पर सीधा असर डालता है, जिसकी वजह से आपकी जो कैलोरीज़ हैं वो बर्न होती हैं। कैलोरीज़ बर्न होंगी तो जो भी आपने उस टाइम खाया है तो आपको वो फैट नहीं लगेगा और आपकी बॉडी भी डिटॉक्सीफाइन होगी। तो आपको इसे ऐसे ही तब तक बॉयल करना है जब तक कि इसमें बहुत अच्छे से एक बॉयल ना आ जाए। तो फ्रेंड्स, इसमें बॉयल आ चुका है। अब आपको इसे स्ट्रेनर से स्ट्रेन करना है और कोशिश करिएगा इसे ऐसे ही गरम-गरम पीजिए, मतलब हल्का सा लूक वार्म हो, लेकिन कोशिश करिएगा गरम ही पीजिए, ठंडा होने के बाद बिल्कुल मत पीजिएगा। और ये आपके फ़ैट को पूरी तरह से बर्न करेगा, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। बस यही है कि मेरी बातों को पूरी तरह से ध्यान रखें।
रेमेडी को फॉलो करके यकीन मानिए 10 मिनट में आप इंस्टेंट दुबले दिखोगे। और इसका बहुत ही अच्छा सा मैंने आपको बताया कि ये रीज़न क्यों है और किस तरह से ये बॉडी पे वर्क करता है। वीडियो ज़रा सा भी इंफॉर्मेटिव लगी हो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पसंद आया तो फटाफट से सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हूँ बहुत ही जल्दी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।